नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel knowledge of stock market. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं evening star candlestick pattern की, कि वो कैसे काम करता है, evening star candlestick pattern कैसे काम करता है और फिर उससे हम पैसा कैसे बना सकते हैं और फिर उसके टाइप्स कितने होते हैं, किस किस टाइप में फॉर्मेट होता है वो, और उसके थ्रू हम ट्रेड कैसे ले सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस सब्सक्राइब बटन को ज़रूर दबाइए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि आपको आने वाले सभी fundamental analysis, technical analysis, intraday strategy, IPO details और मार्केट से जुड़ी सभी नॉलेजफुल वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, सबसे पहले हम इवनिंग स्टार कैंडल के बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, evening star कैंडल पैटर्न कुछ इस तरीके से फॉर्मेट होता है। इसकी पहली जो कैंडल होती है वो ग्रीन बनती है, जो बॉडी कैंडल होती है। सेकंड कैंडल स्टार टाइप की बनती है, जो कि आपको मैंने मॉर्निंग स्टार में बताया था। ये ग्रीन भी बन सकती है और रेड भी बन सकती है, कोई कंफर्म नहीं होता है, उससे कोई फ़र्क भी नहीं पड़ता, चाहे ग्रीन बने या रेड बने, बट फर्स्ट कैंडल यहाँ पर ग्रीन बननी चाहिए। उसके बाद सेकंड कैंडल स्टार टाइप में फॉर्मेट होगी। उसके बाद third candle full body candle होगी। इसके हम कैरेक्टरिस्टिक जान लें तो जैसा कि मैंने आपको बताया, फर्स्ट कैंडल होती है full body candle, then second चीज़ होती है जो कि गैप अप के साथ ओपन होती है, या फिर जो फर्स्ट कैंडल है उसके हाई से थोड़ा ऊपर ओपन होती है, वो ग्रीन या रेड कुछ भी हो सकती है। थर्ड कैंडल हमेशा रेड होती है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और डिटेल जानते हैं। सबसे पहले अब इसका मैं आपको फॉर्मेशन बता देता हूँ कैसे होता है, इसकी साइकोलॉजी कैसी होती है, ये काम कैसे करती है, आखिर क्या होता है कि हमें ये यहाँ पर बेरिश सिग्नल देता है। सबसे पहले ग्रीन कैंडल फॉर्मेट होती है, वो ओपन हुई इस पॉइंट पे, उसके बाद हल्का सा नीचे गई, बिग बनाया उसने, लो बनाया अपना, देन यहाँ पर बायर्स आए, कैंडल को ऊपर लेके गए, हाई बनाया, देन फिर से सेलर्स आए और क्लोज किया। इस तरीके से green candle full body candle format हो गई जिसकी बिकती हैं। यहाँ पर फिर एक गैप अप ओपन होती है कैंडल, चाहे वो रेड होगी या फिर ग्रीन होगी, दोनों में से कुछ भी हो सकती है। और वो इसके हाई पॉइंट से, मतलब आप देख सकते हो इस पॉइंट के यहाँ से भी ओपन हो सकती थी, गैप अप भी ओपन हो सकती थी। मैं आपको बताऊंगा कि इसके टाइप्स कितने होते हैं फॉर्मेशन के। अभी हम यहाँ पर देख लेते हैं, ये ग्रीन या रेड कुछ भी हो सकती है। इसका ओपन प्राइस ये है, हाई इस तरीके से बनाया, देन लो बनाया, देन क्लोज हो गई। थर्ड कैंडल जो है फुल बॉडी कैंडल होगी आपकी रेड कलर की।
ये दोस्तों ओपन हुई, उसके बाद सेलर्स आए, विक बनाई, यहाँ पे हाई बना उसका, देन फिर से यहाँ पर सेलर्स आए और यहाँ पर उसने लो बनाया, देन फिर वायर आए और यहाँ पर कैंडल क्लोज हो गई। तो दोस्तों इस तरीके से हमारे इवनिंग स्टार फॉर्मेट का, candlestick फॉर्मेट का फॉर्मेशन होता है। तो आपने समझा होगा साइकोलॉजी किस तरीके से होती है, बायर्स कहाँ पे आते हैं, कहाँ पे बियर्स आते हैं। आगे बढ़ते हैं और डिटेल जानते हैं। दोस्तों कुछ इस तरीके से फाइनल फॉर्मेशन आपको दिखेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर कि ये अप ट्रेंड के बाद यहाँ पर आपको एक evening star pattern दिख रहा है और उसके बाद फिर डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो जाता है किसी भी चार्ट पैटर्न पे अगर आपको ये फॉर्मेट दिखता है। और डिटेल जानते हैं एग्जाम्पल के रूप में, जैसे कि आपको एक ड्राइंग पैटर्न दिख रहा है कि एक यहाँ पर जो ये अप ट्रेंड चल रहा था, इस अप ट्रेंड के बाद यहाँ पर इस गोले में आपको दिख रहा होगा evening star का फॉर्मेट हुआ है, ठीक है। इसमें आपको ट्रेड कैसे लेनी है मैं आपको बताता हूँ। आपको हमेशा जो थर्ड कैंडल है उसके लो पर अपना एंट्री पॉइंट रखना है और स्टॉप लॉस अपना विक जो स्टार वाली कैंडल है उसके ऊपर रखना है। और दोस्तों याद रखना, स्टॉप लॉस रखना कंपलसरी है। हर स्ट्रेटजी, हर ट्रेड में, हर candlestick pattern, हर चार्ट पैटर्न में स्टॉप लॉस रखना बहुत ज़रूरी होता है। तो अपना स्टॉप लॉस स्टिक रखिए और क्वांटिटी उतनी ही बाय कीजिए जितना कि आप रिस्क वेयर कर सकते हैं। थर्ड वाली कैंडल में आपको देखना होता है कि वॉल्यूम अच्छा खासा आ रहा हो। उसके बाद आपने एंट्री पॉइंट बैठाई और आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा खासा डाउन ट्रेंड हुआ। यहाँ पर आपने टारगेट बुक किया। टारगेट अपना लॉजिकल रखना है, या तो लास्ट सपोर्ट पे रख लीजिए। जैसे आपको देखो यहाँ पर लॉजिक क्या लगाया, लास्ट सपोर्ट है यहाँ पर इस एरिया पे, इसलिए यहाँ तक का टारगेट होना चाहिए और minimum one is to one या वन इज़ टू टू का टारगेट तो आपको रखना ही चाहिए। तो आपको समझ में आएगा किस तरीके से आपको यहाँ पे एंट्री लेना है। इसको हम लाइव चार्ट के पैटर्न में देखेंगे। पहले हम इसके फॉर्मेशन जान लेते हैं, किस किस टाइप से फॉर्मेट होता है। जितना ड्राइंग पे दिखता है उतना आसान ये फॉर्मेट होता नहीं है। सबसे पहला फॉर्मेशन इसका होता है कुछ इस टाइप का। मैंने आपको बताया था कि वो क्लोज प्राइस से भी थोड़ा सा ऊपर होके मतलब एक स्टार बनना चाहिए। सेकंड कैंडल जो हमारी यहाँ पर आप देख सकते हो, ये वाली जो कैंडल बनी है वो स्टार टाइप की बननी चाहिए। देन उसके बाद फुल बॉडी कैंडल रेड बननी चाहिए, जो कि हमें बेरिश सिग्नल देती है। दूसरा फॉर्मेशन कुछ इस टाइप का होता है, मतलब आपको ये स्टार कैंडल वो शूटिंग स्टार टाइप की कैंडल दिख सकती है। फर्स्ट कैंडल ग्रीन मैंने आपको बताया था और सेकंड थर्ड कैंडल रेड यहाँ पर बनती है, जो कि हमें बेरिश सिग्नल देती है। तीसरा फॉर्मेशन गैप अप वाला होता है, जो कि मैंने आपको सबसे पहले स्लाइड में बता दिया था कि ग्रीन कैंडल बनने के बाद गैप अप ओपन होती है, देन यहाँ पर स्टार बनता है, then third candle gap down open होकर बेरिश मोड में चली जाती है। अब इसको हम देखेंगे लाइव चार्ट पर। लाइव चार्ट पर जैसे कि आपके सामने स्क्रीन पर ओपन है, ये निफ्टी फिफ्टी का चार्ट है जो कि लगभग 29 अक्टूबर 2021 का है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इस डाउन ट्रेंड के बाद जब ये रिवर्सल आया, आपने ये रैली मिस कर दी और बाई चांस फिर आपको रिवर्सल आया, ये अप ट्रेंड बना दोबारा से, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि किस तरीके से अच्छा खासा यहाँ पर फॉर्मेशन हुआ है। किसका, इस पॉइंट पर देखो आप, evening STAR का। पहली फुल बॉडी कैंडल बनी ग्रीन, देन उसके बाद एक स्टार फॉर्मेशन हुआ रेड कलर का, देन उसके बाद बेरिश कैंडल बनी और आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा खासा डाउन ट्रेंड मिला। एक लॉजिकल टारगेट आपको यहाँ पे मिला क्योंकि यहाँ पर एक सपोर्ट था। इस, इस कंडीशन में आपको ऐसा कभी फॉर्मेट दिखे तो आपको एंट्री मैंने आपको बताया कि हमेशा रेड कैंडल के नीचे एंट्री लीजिए, थर्ड कैंडल जो रेड कलर की बनती है उसके नीचे एंट्री, स्टॉप लॉस अपना विक के ऊपर सेकंड कैंडल मतलब जो स्टार कैंडल है उसके विक के ऊपर रखिए, ये सेकंड वाली कैंडल के, और target logically one is to one, one is to two का डेफिनेटली रखिए। ये तो था पहला एग्जाम्पल। एक और एग्जाम्पल हम देख लेते हैं। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा 16 नवंबर 2021 का निफ्टी 50 का चार्ट जो कि 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर है। आप इसको 15 मिनट, 5 मिनट, 1 हर्स, 1 डे अपने ट्रेड के अकॉर्डिंग अप्लाई कर सकते हैं। आप स्विंग ट्रेड कर रहे हो तो 1 हर्स 1 डे अप्लाई कीजिए, आप intraday कर रहे हैं तो 5 मिनट 15 मिनट अप्लाई कीजिए। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं दोस्तों, इस डाउन ट्रेंड के बाद मैं आपको दिखाता हूँ, इस डाउन ट्रेंड के बाद यहाँ पर जब ये पुल बैक होने लगा तो आप देखोगे यहाँ पर भी एक evening star pattern फॉर्मेशन हुआ। First candle this green, then second candle this star and third candle this red candle. Okay, तो इस तरीके से फॉर्मेशन स्टार्ट हुआ और उसके बाद कंसोलिडेशन होने के बाद डाउन ट्रेंड कितना अच्छा खासा गया है। इस कंडीशन में भी आपको कभी ये फॉर्मेट मिलता है तो आपको एंट्री पॉइंट मैंने बताया रेड कैंडल के नीचे रखना है, स्टॉप लॉस अपना हमेशा स्टार वाली कैंडल के बिग के ऊपर रखना है, एक आध दो पॉइंट ऊपर हो सके तो रख लीजिए और target logically one is to one, one is to two का बुक कर लीजिए। इसका हम एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं आपकी सहूलियत के लिए। यहाँ पर हम देखेंगे निफ्टी 50 का चार्ट है जो कि 16 नवंबर का है। यहाँ पर आप देखोगे कि एक डाउन ट्रेंड के बाद जब पुल बैक आने लग गया तो यहाँ पर फिर से एक evening star candle pattern apply हुआ है। जो मैंने आपको टाइप्स ऑफ फॉर्मेशन बताए थे वहाँ पर आप देखना ये पैटर्न आपको दिखेगा शूटिंग स्टार वाला। तो यहाँ पर भी ये पैटर्न अप्लाई हुआ, आपको एंट्री यहाँ पर बैठानी थी, अपना स्टॉप लॉस यहाँ रखना था और target one is to one, one is to two का लॉजिकली रखना था। या देखो यहाँ पर सपोर्ट पर एकदम टारगेट आया है आपका, उसके बाद फिर से डाउन ट्रेंड गया, सेकंड टारगेट आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से काम करता है हमारा evening star pattern. I hope आपको ये वीडियो नॉलेजफुल लगा होगा, कुछ नई जानकारी मिली होगी। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियो देखने के लिए हमारे channel knowledge of stock market को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में नए नॉलेज के साथ। तब तक बने रहिए हमारे channel knowledge of stock market के साथ।